हलो स्टुडेंस आज हम लोग विश्ट बिंगॉल बूर्ड क्लास एट इंग्लिश का चैप्टर दसी पढ़ने वाले हैं पोएट का नाम जेम्स रीव्ज है तो यह जो पोएम है ठीक है कुल तीन स्टैंजा में बटा हुआ है और तीनों स्टैंजा में समुद्र का तुलना एक कुट्टे से किया गया है ठीक है और यहां पर जो समुद्र है उसको तीन स्टैंजा में कुछ इस तरीका से बताए कि पहला स्टैंजा में समुद्र का तुलना एक भूके कुत्ते से किया है, दूसरा स्टैंजा में समुद्र का तुलना एक हाउलिंग डॉग यानि की चिलाने वाले कुत्ते से किया गया है, और तीसरा स्टैंजा में समुद्र का तुलना एक सोता हुआ एक सांत कुत्ते से किया तो पोयम कुछ इस तरीका से शुरू होता है The sea is a hungry dog, giant and grey, he rolls on the beach all day तो sea यानि की समुद्र, ये जो समुद्र है, ठीक है एक hungry dog, hungry dog मतलब एक भूके कुट्टे के जैसा है जो की बहुत विशालका है और भूरे रंग का है और वो दिन भर बीचेस में रोल करता है ठीक है, बोलने का मतलब क्या है, देखे The sea is a hungry dog, तो यहाँ पर sea जो है, उसको compare किया गया है यानि की, जो समुद्र है, उसका तुल्ना किया गया है, dog से ठीक है, भूके कुट्टे से तो जब हम लोग sea का, ठीक है, जब हम लोग 2 word का एसा दो word जिसका कोई comparison नहीं है, देखे, sea और dog का यानि की, समुद्र और कुट्टे का कुछ comparison नहीं है, कुछ तुल्ना नहीं है फिर भी, poet ने यहाँ पर sea का तुल्ना dog से किया है तो जब sea का तुल्ना dog से किया गया है, तो इस तरह का word को हम लोग metaphor कहते हैं क्या कहते हैं, metaphor, ठीक है तो sea is a hungry dog, यानि की sea जो है, एक भूका कुट्टा है जो की बहुत विशाल का है और भूरे रंग का है और he rolls on the beach all day, ठीक है तो यहाँ पर sea को, यानि की sa mudra को he, ही हम लोग, इंसान लोग के लिए use करते हैं पर यहाँ पर sea का तुल्ना, ठीक है, he से किया गया है यानि की sa mudra का तुल्ना, he सब्द से किया गया है और he हम लोग, इंसान लोग में लगाते हैं तो ऐसा वर्ट सब को personification कहा जाता है घिक है तो यहाँ पर जो समुद्र है यानि कि जो कुत्ता है घिक है वो बीच में घूमते रहता है तो वैसे ही समुद्र जो है ठीक है ना बीच में घिक है उपर नीचे यानि कि जब जो आर भाटा आता है जब tides आता है तो समुद्र क्या ज़सा होता है थोड़ा उपर उठता है फिर थोड़ा नीचे जाता है फिर थोड़ा उपर उठता है फिर थोड़ा नीचे जाता है तो वैसे ही समुद्र को यहाँ पर बोला गया क्या कि वो बीच में जब आता है तो वो उपर नीचे जाता ह यानि कि जो आर्भाटा उसमें होता है, ठीक है, तो वैसे ही कुत्ता को भी compare गया कि वो भी बीच में क्या करता है, घूमते रहता है, आगे-पीछे, आगे-पीछे घूमते रहता है, ठीक है, सबन्या आपको, with his clashing teeth and shaggy jaws, hour upon hour he groans, the rumbling-tumbling stone and bones, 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 तो यहाँ पर जो कुट्टा है उसको बोल रहा है कि यह जो कुट्टा है यहाँ पर अपना क्लैशी टीट यानि कि उसका जो तेज तर्रार दात है ठीक है और शैगी जॉज यानि कि उसका जो जबड़ा है ठीक है ना तेज धार जबड़ा है ठीक है उसको वो क्या कर रहा है क कटकटा रहा है, क्लैशिंग का मतलब होता है, कटकटा ना, देखिए, जब ठंडा के समय में, हम लोग अपना दाथ को कटकटाते हैं, तो वैसे ही, जो कुत्ता है, जब भूका रहता है, तो वो अपना दाथ को कटकटाता है, ठीक है, अपना शागी जॉस में, ठीक है, और व तो वो वैसे ही समुंदर को जब भूख लगता है तो यहाँ पर समुंदर का जो भूख का बात क्या आगया तो समुंदर को जब भूख लगता है तो वो क्या करता है रंब्लिंग टंब्लिंग स्टोन यानि कि जो समुंदर का अंदर पत्थर होता है एक दूसरा में क्या करता है टकराते रहता है तो गोल होते रहता है और टकराते रहता है तो जब टकराता है तो देखेगा उसमें से आवाज आता है ठीक है तो वो जो रंब्लिंग टंब्लिंग स्टोन का आवाज ठीक है और बोन्स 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 यानि कि जो हड़ी है ठीक ह जहां पर जब कुट्ता देखेगा जब अपने जबड़ा से ठीक है न मतलब अपना दांत से जब हड़ी को टक टक मनेब जब करके तोड़ता है तो वो एक कट कटाने का आवाज आता है हड़ी चूटने का तो वैसे ही जब समुदर का लहर ठीक है जब समुदर में लहर आता ह जब समंदर चलता है तो वो जो अपना पत्थर को क्या करता है गोल-गोल गुमाते रहता है एक दूसरा को पर रगडते रहता है तो वही आवाज को यहां पर compare किया ठीक है अच्छा यहां पर तीन बार bone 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 का शब्द इस्तमाल किया है यह बताना चाहता है poet कि यह जो समंदर ह है ठीक है समंदर का जो भूक होता है बहुत बहुत जादा होता है ना बहुत जादा होता है तो उसी तरीका से यहां पर bones सब्द का इस्तमाल किया गया है ठीक है कि जैसा एक बहुत विसाल कुट्ता bones यानि कि जो जो से जब चिलाता है जब उसको भूक लगता है तो वो क्या करता है अपना ही जीप से अपना ग्रेसी पॉंस यानि की जो गीला मतलब उसका जो पैर है ठीक है ना पंजा है उसी को क्या करता है वो चाटते रहता है ठीक है ना समझ में है तो तो वैसे ही जब समुद्र को ठीक है जब समुद्र को भूख लगता है तो वो क्या करता है बीच में आता है फिर चला जाता है फिर चला जाता है यह जो बीच में आता है तो बीच को पानी कर देता है मतलब गीला कर देता है और फिर चला जाता है तो वैसे ही जब कुटा को भूक लगता है तो वो क्या करता है अपना पंजा को चाटते रहता है तो वो चाटता है फिर सुख जाता है फिर चाटता है तो वैसे ही करके यहाँ पर जो समुद्र का जो लहर है ठीक है ना समुद्र का जो लहर है वो आता है बीच में उसको भिगा देता है और फिर चला जाता है वापस ठीक है न तो इसी से इसको compare किया गया तो hope आपको first stanza समझ में आओगा second stanza कुछ इस तरीका से है अच्छा second stanza में poet में यह जो समुद्र है उसकी तुलना एक howling dog यानि की चिलनाने वाले कुट्टे से किया गया है ठीक है अब सुनी क्या है and when the night wind roars and the moon rocks in the stormy cloud यानि की जब रात में ठीक है जब रात में wind roars का मतलब क्या होता है wind का मतलब होता है तेज हवा ठीक है और roads का मतलब होता है तेज हवा जब चलता है ठीक है तो जैसे रात में कुट्टा लोग ठीक है वो बहुत जो जो से जब चिलाता है तो वैसे ही रात में समुद्र का सामने जो तेज हवा है वो बहुत बहुत जोर से चलता है ठीक है and the moon rocks in the stormy cloud और जो moon है ठीक है moon rocks यानि कि जो चांद है ठीके ना जो चांद है वो निकलता है कहा पर स्टॉमी क्लाउड स्टॉमी क्लाउड मतलब तूफान वला बादल में निकलता है ठीके बाउंज टू हीस फीट एंड सनफ एंड स्निफ शेकिंग हीस वेच साइड ओवर दखलिफ तो यहाँ पर बुला क्या गया है कि जो कुट्टा है ठीक है जब वो जब उसको भूक लगता है तो वो क्या करता अपना सर को नीचे जुगा के अपना पैर को सूनते रहता है चाटते रहता है ठीक है न स्निफ snuff and sniff snuff and sniff का मतलब है तो सुना ठीक है तो वैसे ही जब समुद्र को भूख लगता है तो वो क्या होता है वो अपना आपको जोर-जोर से उबाता दुबाता है फिर उठाता फिर दुबाता है ठीक है और जैसे ही जब एक कुत्ता भीग जाता है जैसे ही जब एक कुत्ता जब बदन जब भीग जाता है तो वो अपना बदन को जहटका कह सफा कर लेता है तो वैसे ही समुद्र जो है ठीक है वो अपने आपको क्लिफ यानि की चोटी में बार-बार टकराते रहता है ठीक है बार-बार टकराते रहता है and and howls and holes long loud यानि कि जो कुत्ता है ठीक है न वो जो जो से चिलाता है दिन बर जब उसको भूख लगता है तो वैसे ही जब सम्मुद्दर जो होता है जब उसमें भी जुआर माता आता है तो वो क्या करता है बहुत जो जो से आवाज नपाथा है तो second stanza यह था अगर आपको कुछ भी डाउट होगा second stanza और first stanza में कुछ word नहीं समने है तो आप comment में पूछ सकते है यह poem का last stanza और यहां पर poet ने ठीक है कुत्ते का comparison किया है समुद्र से यहाँ पर जो कुत्ता है वो सोया हुआ है यानि कि सांध समुद्र का comparison किया गया है डॉक से ठीक है but on quiet days in May और जून whenever the grass is on the dew तो यहाँ पर बुला गया है quiet day in May and June तो May और जून का महनत है गरमी का महनत है ठीक है न और quiet day जानि शांत दिन तो जो मे और जून का दिन में जब गरमी का मौसम रहता है तो कैसा कुट्ता लोग भी देखेगा बहुत हाफते रहता है गरम से ठीक है वो भी सांत रहता है तो वैसे ही समुद्र भी जो होता है गर्मी का इसमें ठीक है एकदम शांत रहता है क्वाइट रहता है तो इसमें जो ग्रास है यानि की जो घास है उनलोग भी एकदम शांत रहता है कोई अवाज नहीं लेकालता है एकदम शांत रहता है ठीक है with his head between his paws he lies on the sandy shore so quiet so quiet he scarily snore snore का मतलब होता है खराटे लेना ठीक है तो यहाँ पर समुद्र का बोल रहा है क्या कि ऐसा जब कुट्ता को ठीक है जब कुट्ता एकदम शान्त रहता है तो वो क्या करता है अपना सर को अपना दोनों पंजा का बीच में रखके चुप से सांती में रहता है तो वैसे ही जब समुद्र एकदम सांत रहता है तो वो क्या करता है वो sandy sore यानि कि जो रेतिला sore है ठीक है ना रेतिला किनारा है उधर पर आके वो एकदम शान्त रहता है So quiet so quiet ठी स्केरली स्नौर और इतना शांत रहता है कि ऐसा लग रहा है कि समुद्र खराटा भी ले रहा होगा कि नहीं मालूम नहीं ठीक है ना मतलब एकदम सांत में सोया हुआ ठीक है तो होप आपको ये पोयम समझ में आया होगा